हेलो फ्रेंड्स, SAFAL_STEPS में आप सबका एक बार फिर स्वागत है। पिछली क्लास में हम लोगों ने ECONOMICS SURVEY का पहला चैप्टर किया था, जो हमारी सीरीज़ का, आर्थिक समीक्षा की सीरीज़ का भी पहला चैप्टर था, जिसके अंदर हम लोगों ने ये जानने की कोशिश की कि इकोनॉमी के जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम है वो कैसा है, कौन-कौन से ऐसे पैरामीटर हैं जो इकोनॉमी के संबंध में जानने की ज़रूरत है। और हम लोगों ने वो चैप्टर काफ़ी बड़ा है और आंकड़े ही आंकड़े हैं, लेकिन हम लोगों ने बहुत मेहनत करके उसको छोटे साइज में लाने की कोशिश की। सिर्फ वही इन्फॉर्मेशन आप तक सप्लाई की जो आपके एग्जाम के लिए बेहद ज़रूरी है, और उसमें भी टेबल्स वगैरह के फॉर्मेट बदले। आज हम लोग आर्थिक समीक्षा का चैप्टर नंबर 2 पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है कृषि और संबद्ध क्षेत्र, एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर। यहाँ भी हम वही कोशिश करेंगे कि कम से कम आंकड़ों में, कम से कम शब्दों में आपके पास ज़्यादा से ज़्यादा महत्वपूर्ण जानकारी पहुँचे। और आप सब ये जानते हैं कि ज्योग्राफी के, राजस्थान ज्योग्राफी के एंगल से भी ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है, और इसके अलावा इकोनॉमी में तो इंपॉर्टेंट है ही, और राजस्थान की आने वाली जितनी भी भर्तियाँ हैं सभी में इसका रोल रहेगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं, जिसका नाम है एग्रीकल्चर एंड अलाइड सेक्टर। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि कृषि और संबद्ध क्षेत्र, agriculture and allied sector overall Rajasthan में किस तरह का रहा। सबसे पहले है राजस्थान में एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज किस तरह से पिछले सेशन में रही। राजस्थान में हमें इन चीज़ों को हम लोग देखेंगे जीएसवीए में कंट्रीब्यूशन के रूप में। जीएसवीए किसे कहते हैं, इसकी फुल फॉर्म देखें एक बार। जीएसवीए की फुल फॉर्म होती है gross state value addition. Gross state value addition के एंगल का मतलब होता है राजस्थान के अंदर सकल मूल्य संवर्धन। तो राज, क्योंकि राज्य का नाम आ रहा है इसलिए एस या स्टेट बीच में जुड़ जाता है, अदरवाइज अगर इंडिया का होता तो इंडिया में हम इसको जीवीए कह के काम चला देते, ग्रॉस वैल्यू एडिशन हो जाता। अब फसल क्षेत्र का योगदान बेसिकली जीएसवीए में कितना रहा, दूसरी भाषा में मैं बोलूं कि राजस्थान का जो स्टेट का जीवीए है उसके अंदर एग्रीकल्चर सेक्टर कितना बड़ा रहा, वो हमें पढ़ना है। हम ये जानते हैं और पिछली क्लास में हम लोगों ने ये चर्चा भी की कि हम इसको दो तरह से अध्ययन करते हैं। हम इसको स्थिर मूल्य या कांस्टेंट प्राइस पे भी देखते हैं, और स्थिर मूल्य के अलावा जो करंट प्राइस है, जिसको हम प्रीवेलेंट प्राइस या मार्केट प्राइस बोलते हैं, उसके आधार पे भी देखते हैं। मार्केट प्राइस पे देखते हैं तो आज की स्थिति पता चलती है, और जब स्थिर मूल्यों पे देखते हैं तो हमें पता चलता है कि इसके अंदर जो एक्चुअल ग्रोथ है, जो वास्तविकता है, वो कितनी। तो आइए चेक करते हैं। 2011-12 के हिसाब से देखें तो 2011-12 के अकॉर्डिंगली चलें तो फसल क्षेत्र का योगदान बारह पॉइंट इकसठ परसेंट, twelve point six one percent था। वहीं पे पशुधन का देखें तो तेरह पॉइंट तीन चार परसेंट था, और वानिकी क्षेत्र का देखें तो टू पॉइंट सेवन नाइन, और मत्स्य क्षेत्र का zero point one one percent. रफली अगर इसको जोड़ें तो रफली अट्ठाईस पॉइंट कुछ परसेंट योगदान एग्रीकल्चर सेक्टर का रहा, जो अपने आप में ये बात बताता है कि राजस्थान का जो कुल उत्पादन है, कुल मूल्य संवर्धन है, उसके अंदर एग्रीकल्चर सेक्टर राजस्थान में कितना महत्व रखता है। इसी को अगर हम लोग प्रचलित मूल्य पे या करंट प्राइस पे देखें, आपकी जानकारी के लिए हम इसको मार्केट प्राइस भी बोल सकते हैं, तो वहां पे ये थर्टीन पॉइंट एट नाइन परसेंट रहा।
पशुधन सेक्टर रहा 13.98, तो फसलें 13.89 और पशुधन 13.98। इसके साथ साथ वानिकी क्षेत्र रहा 2.25 और मत्स्य क्षेत्र उतना ही 0.11%, रफली उसी के आसपास 1% ऊपर मान लीजिए आप। तो दोनों ही केस में चलें तो हम लोग ये मान सकते हैं कि एग्रीकल्चर सेक्टर करंट प्राइजेस में भी और कांस्टेंट प्राइजेस में भी दोनों में ही इक्वली इंपॉर्टेंट रहा है, लगभग 28 से 29% कंट्रीब्यूट ये कर रहा है। अब कुछ ऐसी फसलें हैं जो राजस्थान में बहुत ज़्यादा होती हैं और इतनी ज़्यादा होती हैं कि पूरे इंडिया से हम कंपेयर करें तो भारत में हम उनमें प्रमुख स्थान रखते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए भारत में राजस्थान का वर्ष 2019-20 में शीर्ष फसल उत्पादक के रूप में योगदान, ये वो फसलें हैं जिनमें भारत सबसे ऊपर के स्थान पर रहा। और उसमें भी अगर हम लोग देखें तो अगर इंडिया का किसी एक फसल का उत्पादन 100% है तो 100 में से भारत ने कितना कंट्रीब्यूट किया ये हमें देखना है। बाजरा अगर पूरे भारत में 100% होता है तो अकेला राजस्थान उसके अंदर 45.56% कंट्रीब्यूट करता है, तो अपने आप में ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। तो हम कह सकते हैं कि राजस्थान भारत में बाजरे का सबसे बड़ा उत्पादक नहीं, यूं समझे आधे से ज्यादा का उत्पादक है, लगभग आधा। उसके अलावा राई और सरसों, राई और सरसों में भी राजस्थान बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। सरसों का तेल आप जानते हैं कि कितना महत्वपूर्ण है खाद्य तेलों के अंदर, राजस्थान 46.28% उसके अंदर कंट्रीब्यूट करता है। तिल की फसलों में भी राजस्थान पीछे नहीं है, वहां भी 20.30% राजस्थान का कंट्रीब्यूशन है। चना अगेन एक महत्वपूर्ण खाद्य पदार्थ है जिसके अंदर 23.44% राजस्थान का योगदान है। दालें राजस्थान में 19.41% के आसपास होती हैं और आप जानते हैं कि पूरे भारत में दालों का उत्पादन वैसे ही कम है और जहां जो चीज़ कम है उसमें भी राजस्थान का महत्व नजर आता है। और ये तो विपरीत परिस्थितियों की खेती के बावजूद है, जब राजस्थान में हर क्षेत्र में पर्याप्त पानी नहीं है, पर्याप्त सिंचाई का साधन नहीं है, मौसम बहुत वेरी करता है, तब भी हम लोग यहाँ तक कर पाते हैं। ग्वार एक ऐसी फसल है जिसको यूं समझें कि राजस्थान के अलावा पूरे भारत में नाम मात्र की होती है। राजस्थान अठहत्तर पॉइंट बासठ percent, seventy eight point six two percent Rajasthan का अकेले का कंट्रीब्यूशन है। तो ये कृषि क्षेत्र का राजस्थान में महत्व बताता है और इसके साथ साथ ये बताता है कि संपूर्ण भारत में हम कितने महत्व रखते हैं। इन डाटाज को आपको याद करना पड़ेगा। एटलीस्ट अगर ये प्रतिशत याद रह जाएं तो ठीक है, प्रतिशत ना भी याद रहे तो आपको ये याद रहना चाहिए कि राजस्थान बाजरा, सरसों, तिलहन, तिलहन के अलावा गवार, चना और दलहन, इनके अंदर पूरे भारत में महत्वपूर्ण स्थान रखता है। अब चलते हैं हम लोग आगे। अब हम लोग देखते हैं कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो सेक्टर्स हैं उनमें हमने ये तो देखा कि लगभग तेईस पॉइंट अट्ठानवे परसेंट जीएसवीए में कंट्रीब्यूशन है, लेकिन अगर हम लोग देखें कि वृद्धि दर कितनी रही और इसको अमाउंट की टर्म में बात करें, रुपए की टर्म में बात करें तो कितना कितना रहा। कई बार ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन में सीधा पूछ लिया जाता है कि निम्न में से राजस्थान का जीएसवीए में कृषि क्षेत्र का योगदान कितना था, हमें पता होना चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं अगर करंट प्राइजेस पे देखा जाए, प्रचलित मूल्यों पे देखा जाए, तो 2020-21 में जहां पे राजस्थान के अंदर दो लाख चौरानवे हजार तीन सौ अड़तालीस करोड़ था, वहीं पे 2021-22 में ये तीन लाख सैंतीस हजार दो सौ इक्कीस करोड़ है। साफ साफ यहाँ पे वृद्धि नजर आ रही है। ये बात आप जानते हैं कि 2020-21 के आंकड़े एक्चुअल होते हैं, जबकि ये अभी अनुमानित थे। जिस समय सर्वे आया तब तक 2022 मार्च खत्म नहीं हुआ था, अनुमानित आंकड़े। लेकिन अगर यहां से यहां कंपैरिजन करें तो वृद्धि दर रजिस्टर हुई 14.57% की, जो अपने आप में अचीवमेंट है। किसी भी सेक्टर में 14.5% ग्रोथ कम नहीं होती। ये फिगर आपको याद कर लेनी है कि करंट प्राइजेस पे राजस्थान में एग्रीकल्चर सेक्टर का जीएसपी में कंट्रीब्यूशन है तीन लाख सैंतीस हजार दो सौ इक्कीस करोड़ रुपए। उसके बाद अगर हम लोग आगे चलें तो कांस्टेंट प्राइजेस पे देखें, स्थिर मूल्यों के आधार पे देखें, तो ये हमें सबको याद होना चाहिए, स्थिर मूल्य हमेशा इससे नीचे ही होंगे, क्योंकि स्थिर मूल्य वो होते हैं जिसमें हम लोग इन्फ्लेशन का इंपैक्ट हटा देते हैं। तो यहाँ पे अगर देखें तो एक लाख पिचासी हजार आठ सौ उनतालीस करोड़ रुपए दो हज़ार बीस इक्कीस में था, जो बढ़ के एक लाख चौरानवे हजार सात सौ बाईस करोड़ हो गया और ग्रोथ आई है लगभग चार पॉइंट सात आठ परसेंट की। तो हम कह सकते हैं कि करंट प्राइजेस पे ग्रोथ ज़्यादा है चौदह पॉइंट पाँच सात, जबकि अगर हम इसी को महंगाई हटा के स्थिर मूल्यों पे देखें तो जो वास्तविक ग्रोथ है वो 4.78% नजर आती है। ये दोनों फिगर और ये दोनों फिगर हमें याद करनी है, एग्जाम के एंगल से हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम चलें आगे। अब हम लोग बात करते हैं कि अगर अमाउंट के टर्म में देखा हमने, इसी को हम लोग जो अभी अमाउंट के टर्म में देखा उसी को एक बार हमने फिर से लाइन के रूप में लिख दिया है। और अभी पीछे मैंने आपको बताया था कि जीएसवीए में जब हम लोग प्रचलित मूल्यों पर योगदान देखते हैं तो जो 28.56 था वो बढ़ के इस साल 30.23 हो गया। मैंने बोला ही था कि लगभग साढ़े अट्ठाईस उनतीस परसेंट है, तो वही यहाँ पे 30 परसेंट हो गया। और 30 परसेंट योगदान जब हम काउंट करते हैं तो हमें पता होना चाहिए कि शब्द है कृषि व संबद्ध क्षेत्र, संबद्ध क्षेत्र या अलाइड सेक्टर में क्या क्या शामिल है। तो कोई शक नहीं है कि कृषि क्षेत्र तो शामिल है ही, कृषि के साथ साथ सभी फसलें आ गई, पशुधन भी शामिल है, मछली पालन भी शामिल है और वानिकी भी उसके अंदर शामिल है। तो इन सबको मिला के हमारा कृषि और संबद्ध क्षेत्र बनता है और हमारे जीएसवीए में तीस पॉइंट दो तीन परसेंट की ग्रोथ है। तीस परसेंट को अगर हम पीछे जाके देखें तो आइए तीस परसेंट यहाँ से नजर आएगा, ये रहा। प्रचलित मूल्यों पे देखते हैं तो 13.98 ये, 13.89 ये, तो लगभग चौदह चौदह अट्ठाईस परसेंट तो ये रहा, 2.25 ये रहा और 0.11 ये, सबको जोड़ा तो 30 परसेंट की फिगर आ जाती है। तो आइए अब हम लोग देखते हैं बहुत इंपॉर्टेंट फिगर जिसका नाम है लैंड यूटिलाइजेशन, भूमि का उपयोग। हमें ये देखना है कि राजस्थान के अंदर टोटल रिपोर्टेड भूमि है कितनी और उसका उपयोग कैसे कैसे होता है। और हमेशा किसी न किसी परीक्षा में यहाँ से एक प्रश्न पूछ लिया जाता है, तो ये डाटा अपने आप में इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं। सबसे पहले 2019-20 में टोटल प्रतिवेदित क्षेत्रफल, प्रतिवेदित का मतलब है रिपोर्टेड, जितना बताया गया, रिपोर्टेड एरिया 2019-20 में तीन सौ नब्बे लाख हेक्टेयर था। इस तीन सौ बयालीस पॉइंट नब्बे लाख हेक्टेयर को हम लोग 100 परसेंट मान के चलेंगे और बाकी जो आंकड़े होंगे वो इस 100 परसेंट के आधार पे ही हम लोग कैलकुलेट करेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले आता है वानिकी। वानिकी क्षेत्र की जो भूमि है वो क्षेत्रफल के हिसाब से 27.70 लाख हेक्टेयर रही, जो कुल भूमि का लगभग 8.08 परसेंट है। उसके बाद हम लोग देखें ऐसी खेती की भूमि जो है तो खेती की, लेकिन उसका उपयोग खेती में नहीं अन्य कार्यों में हो रहा है, वो भूमि रही लगभग 20.07 लाख हेक्टेयर और जो कुल भूमि का लगभग पाँच पॉइंट पिचासी परसेंट है। उसके बाद है उसर और कृषि अयोग्य भूमि। ये ऐसी भूमि है जो कल्टीवेबल नहीं है, जिसके ऊपर कल्टीवेशन नहीं हो रहा, वो भूमि 23.72 लाख हेक्टेयर है और कुल भूमि का छह point nine two percent, six point nine two percent है। इसके अलावा कुछ ऐसी भूमि है जो स्थायी रूप से चारागाह के रूप में पशु चराने के लिए काम आ रही है, उस भूमि का टोटल क्षेत्रफल है 16.67 लाख हेक्टेयर और इसका प्रतिशत है कुल भूमि का 4.86, लगभग 5% पकड़ लीजिए। इसके साथ साथ अगला है वृक्षों के झुंड या बाग, तो जिसको हम ग्रोव्स भी बोलते हैं, तो जो टी ग्रोव्स है या पेड़ों के झुंड हैं वो हमारे पास 0.29 लाख हेक्टेयर हैं और बहुत मामूली फिगर है। कुल भूमि का 0.08 परसेंट, जीरो पॉइंट जीरो आठ एक परसेंट से भी बहुत कम फिगर हो गई। उसके बाद हम लोग चलते हैं बंजर भूमि, जिसको हम अंग्रेजी में बारन लैंड बोल देते हैं। बारन लैंड हमारे पास में 37.17 लाख हेक्टेयर है, जो कुल भूमि का लगभग दस पॉइंट चौरासी परसेंट है। तो हम कह सकते हैं कि जो टोटल भूमि है उसका 11% तो हमारे पास बंजर भूमि के रूप में, 11% बंजर भूमि के अलावा हमारे पास में ऊसर या कृषि अयोग्य भूमि 23%, इन दोनों को जोड़ लिया जाए तो ये तो खेती लायक ही नहीं है, तो ये एक बड़ा फिगर हो जाता है। उसके बाद आता है अन्य चालू पड़त भूमि और एक आता है चालू पड़त पड़त भूमि। ये चालू पड़त भूमि या अन्य चालू पड़त भूमि क्या होती है? फॉलो लैंड इसको बोलते हैं। फॉलो लैंड क्या चीज़ है? बेसिकली हमारे पास कुछ ऐसी भूमि होती है जिसके ऊपर खेती का काम किया जा सकता है, खेती करने लायक है, लेकिन हम लोग अलग-अलग सीजन में अलग-अलग खेती करते हैं, तो दो फसलों के बीच में गैप देने के लिए या फिर फसल की उपजाऊ क्षमता, जमीन की उपजाऊ क्षमता बढ़ाने के लिए कृषि योग्य भूमि को खाली छोड़ दिया जाता है। खेती कर सकते हैं लेकिन खाली छोड़ दिया। कई बार आपने देखा होगा उसके अंदर हैरो चला के, ट्रैक्टर चला के और जिसको आप बोलते हो मिट्टी को ऊपर नीचे करके जमीन को छोड़ दिया जाता है, खेती नहीं की जाती, वो हमारी पड़त भूमि कहलाती है। तो हमारे यहाँ पे अन्य चालू पड़त भूमि का क्षेत्रफल था 21.42 लाख हेक्टेयर, जो कुल भूमि का 6.25% है। दूसरी तरफ चालू पड़त भूमि या फॉलो लैंड हमारे पास 15.5 लाख हेक्टेयर है, जो कुल भूमि का लगभग 4.54% है। अब आता है सबसे इंपॉर्टेंट एरिया जिसका नाम है शुद्ध बोया गया क्षेत्र, टोटल सोन एरिया, वो एरिया जहां पे फसल बो दी गई थी, कुल क्षेत्रफल का 180.32 लाख हेक्टेयर एरिया वो एक तरह से फसल के लिए काम लिया गया, जिसके ऊपर फसल बोई गई, और जो बावन पॉइंट अट्ठावन percent, fifty two point five eight percent है।
एक तरफ से हम कह सकते हैं कि चलो बावन परसेंट तो है, लेकिन दूसरी तरफ इसी बात का दूसरा चेहरा ये है कि जो कुल उपयोगी भूमि हो सकती थी उस भूमि में से सिर्फ बावन परसेंट ही बोया जाता है। तो एक तरह से हम कह सकते हैं कि लगभग अड़तालीस परसेंट भूमि बोई नहीं जाती है। अगर ये रेशियो बढ़ेगा, बावन परसेंट को जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ बढ़ाएंगे, ऊपर की तरफ बढ़ाने से हमारा एग्रीकल्चर प्रोड्यूस बढ़ेगा, उत्पादन बढ़ेगा। अगर उत्पादन बढ़ेगा तो राजस्थान इन मामलों में तुलनात्मक रूप से और ज़्यादा आत्मनिर्भर बनेगा। आत्मनिर्भर बनने के साथ साथ हम दूसरे राज्यों को सप्लाई कर सकेंगे। अभी जब हमने देखा था कि कुछ फसलों में राजस्थान पूरे भारत में सिरमौर है, तो ये हमें साफ साफ दर्शाता है कि राजस्थान के अंदर भी विपरीत परिस्थितियां होने के बाद भी, बालू रेत होने के बाद भी, कम बारिश होने के बाद भी बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है कि हम चाहें तो राजस्थान में एक लीडिंग एग्रीकल्चर स्टेट के रूप में उभर के आ सकते हैं। आज जो स्थान पंजाब का, हरियाणा का है, वैसे ही हम लोग भी और खेती में आगे निकल के आ सकते हैं। लेकिन ज़रूरत है इस भूमि का उपयोग और ज़्यादा बढ़ाने का, बावन से और ऊपर ले जाने का, और साथ के साथ जो वैज्ञानिक विधियां हैं, खेती की नई विधियां हैं, उनको प्रयोग करने का। आइए देखते हैं, इसको आप अच्छे से याद कर लें, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम चलेंगे आगे। अब हम लोग बात करें कि राजस्थान में बारिश की, मानसून की क्या परिस्थिति है। तो देखिए, वैसे तो मानसून एक ऐसा फैक्टर है जिसको याद करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन फिर भी एग्जामिनर को कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में जब हम देखते हैं तो प्रतियोगी परीक्षा में एग्जामिनर के ऊपर कोई बाउंडेशन नहीं है, कुछ भी पूछ लेते हैं। यहाँ तक पूछ लेते हैं कि राजस्थान के इस जिले में कितनी बारिश हुई थी। इसलिए जहाँ तक आपसे पॉसिबल हो इन फैक्ट्स को देख लीजिए, याद करना आपके बस की बात है तो याद भी कर लीजिए। राज्य में एक जून से लेकर तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस तक, एक जून तीस सितंबर दो हज़ार इक्कीस, इस पीरियड के अंदर वास्तविक वर्षा हुई थी चार सौ पिचासी पॉइंट फोर जीरो मिलीमीटर। और सामान्य वर्षा कितनी होती है? सामान्य वर्षा होती है चार सौ चौदह पॉइंट पचास। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए कि सामान्यतः राजस्थान में जून से सितंबर का जो सीजन है उस सीजन के अंदर चार सौ चौदह पॉइंट पचास मिलीमीटर बारिश होती है। अब की बार चार सौ पिचासी पॉइंट चालीस हुई, जो ज्यादा है। कितनी ज्यादा है? सत्रह पॉइंट दस प्रतिशत ज्यादा बारिश हुई। अच्छा, उसके बाद राजस्थान के जितने भी जिले हैं सभी में असामान्य या सामान्य वर्षा हुई है, लेकिन गंगानगर और सिरोही जिले में सामान्य से कम वर्षा दर्ज की गई। तो नॉर्मली राजस्थान में या तो नॉर्मल बारिश हुई या ज्यादा हुई। दो जिले ऐसे हैं जहां पे औसत से कम बारिश हुई है, कौन कौन से याद कर लीजिए, गंगानगर और सिरोही। तो दो हज़ार इक्कीस में दो जगह कम बारिश देखने को मिली। अब हम चलते हैं आगे। नेक्स्ट है राजस्थान राज्य की उत्पादन में स्थिति। तो अगर हम लोग उत्पादन स्थिति का अध्ययन करें तो वो देखते हैं कि कौन कौन सी ऐसी फसलें हैं जिसके अंदर राजस्थान पूरे देश में नंबर वन पे आता है, और कौन कौन सी ऐसी फसलें हैं जहां पे राजस्थान पहले नंबर पे तो नहीं है लेकिन प्रोमिनेंट प्लेस रखता है, महत्वपूर्ण स्थान रखता है और पूरे देश में जाना जाता है। ये स्थिति हम लोग पढ़ रहे हैं दो हज़ार उन्नीस बीस के वास्तविक उत्पादन के हिसाब से। राजस्थान का स्थान पूरे भारत में कौन सा है वो यहाँ पे है, फसल कौन सी यहाँ पे नजर आ रही है, और हम देश के कुल उत्पादन का कितना परसेंट भारत राजस्थान में उत्पादित करते हैं, मतलब पूरे भारत का सौ परसेंट तो राजस्थान का कितना।
कुछ चीज़ें अभी हम ऑलरेडी पढ़ के आए हैं, जैसे पीछे हमने पढ़ा था कि बाजरे की फसल के लिए राजस्थान पूरे भारत में प्रथम स्थान पे आता है और पैंतालीस पॉइंट पाँच छः ये हम पढ़ चुके। हमने पढ़ा था कि राई और सरसों में भी हम लोग प्रथम स्थान पे आते हैं, छियालीस पॉइंट दो आठ। पोषक अनाज में भी हम प्रथम स्थान पे आते हैं पंद्रह पॉइंट पैंतीस परसेंट। तिलहन में भी हम पंद्रह प्रथम स्थान पे हैं बीस पॉइंट तीस परसेंट। चने के लिए भी हम प्रथम स्थान पे आते हैं तेईस पॉइंट चौवालीस परसेंट। इसके साथ साथ मूंगफली, मूंगफली उत्पादन में राजस्थान अब की बार द्वितीय स्थान पे है और लगभग देश की सोलह पॉइंट जीरो चार परसेंट मूंगफली राजस्थान के अंदर पैदा होती है, खाई भी वैसे ही जाती है। इसके साथ साथ सोयाबीन, सोयाबीन के बारे में बहुत कम लोगों को पता है कि राजस्थान सोयाबीन में भी एक अग्रणी स्थान रखता है। सोयाबीन में हम देश भर में तृतीय स्थान पे, थर्ड पोजीशन पे आते हैं और 4.68% सोयाबीन पूरे भारत का राजस्थान के अंदर पैदा होता है। हालांकि आप जानते हैं कि सोयाबीन खाया भी जाता है और इसके साथ साथ ऑयल के रूप में भी सोयाबीन का एक मेजर कंट्रीब्यूशन है। इसके साथ साथ ग्वार के लिए देखें तो ग्वार के उत्पादन की हमारे पास जो फिगर्स हैं वो 18-19 की हैं, मतलब 19-20 की वास्तविक संख्या, वास्तविक फिगर नहीं है, पर 18-19 के हिसाब से हम प्रथम स्थान पे हैं और अठहत्तर पॉइंट बासठ परसेंट पूरे देश का यहीं पे पैदा होता है। और दलहन में हमने पढ़ा ही था कि दालों में भी एक पोटेंशियल है राजस्थान में, प्रथम स्थान पे राजस्थान आता है उन्नीस पॉइंट इकतालीस परसेंट। मूंग की दाल, मोठ की दाल, चने की दाल, सब कुछ, मतलब ये सारी फसलें मूंग, मोठ, चना जिनसे दाल बनती है वो सब यहाँ पे पैदा होती हैं। हाँ, अगर मैं बोल देता कि दाल ही पैदा होती है तो फिर कोई बोल देते कि ये भी हमारे जो युवा नेता उनके जैसे ये सीधी दाल पैदा कर दी। तो दाल पैदा नहीं होती, दाल वाली फसलें पैदा होती है जिनको बाद में अनाज को दाल में बदला जाता है। उसके बाद एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट है कि राजस्थान में जलवायु क्षेत्र कितने हैं। तो पूरे राजस्थान को जलवायु क्षेत्र के हिसाब से 10 भागों में बांटा जाता है। तो राजस्थान के 10 कृषि जलवायु क्षेत्र हैं, याद कर लीजिए। कृषि जलवायु क्षेत्र कौन कौन से हैं उनके नाम याद करने, हमें याद करने कि उनके अंदर कौन कौन से जिले सम्मिलित हैं और हमें साथ में देखना है कि उन जिलों में महत्वपूर्ण फसल कौन सी है। ये तीन बातें आपको याद रखनी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपको हर तरह से सामान्य ज्ञान, जियोग्राफी के एंगल से, इकोनॉमी के एंगल से, सब तरह से काम आएगा। तो सबसे पहले देखते हैं कि राजस्थान में 10 जलवायु क्षेत्र कौन कौन से। पहला जलवायु क्षेत्र है सूक्ष्म पश्चिमी मैदानी क्षेत्र। अब पश्चिमी क्षेत्र आ गया, मैदानी क्षेत्र आ गया, तो क्योंकि आपने ज्योग्राफी पढ़ा है तो आपको पता है कि वेस्टर्न राजस्थान कौन सा है, पश्चिम राजस्थान कौन सा है, इसमें जिले कौन से शामिल होंगे, बाड़मेर और जोधपुर। तो बाड़मेर जोधपुर इसमें शामिल है। और इसमें फसलें मुख्य रूप से कौन सी होती हैं, तो दो फसल सीजन हमने लिए हैं, खरीफ की फसल और रबी की फसल। खरीफ की फसल में यहाँ पे मुख्य रूप से बाजरा, मोठ और तिल पाए जाते हैं। बाजरा और मोठ दो ऐसी फसलें हैं जो राजस्थान में लगभग एरिया में होता है, लेकिन इसके साथ में यहाँ पे तिल की खेती भी अच्छी खासी हो रही है। रबी की फसल भी देखें तो रबी की जनरल फसल पूरे राजस्थान में गेहूं और सरसों तो होता ही है, गेहूं, सरसों, चना ये नॉर्मली पूरे राजस्थान में कम या ज्यादा, लेकिन रबी की फसल में वही होता है। यहाँ अगर हम देखें तो गेहूं, सरसों और उसके साथ में जीरा, तो जीरे पे थोड़ा सा ध्यान दे लें, एक एडिशनल आपको याद रखने की जरूरत है।
तो हम ये बात कर सकते हैं। देखिए अब कुछ कुछ चीज़ें हैं, थोड़ा लॉजिक लगाएंगे याद हो जाएगा। पश्चिमी मैदानी क्षेत्र शुष्क वाला बाड़मेर जोधपुर आएगा, इसके अंदर खरीफ की फसल बाजरा मोट तो पूरे राजस्थान में होता है, इसके साथ में यहाँ पे तिल की खेती एक्स्ट्रा, और रबी में गेहूं सरसों लगभग सब जगह होता है, यहाँ पे जीरा थोड़ा सा एक्स्ट्रा होता है। अब हम लोग चलेंगे आगे, फिर उसके बाद में पश्चिमी से आगे चले उत्तरी पश्चिमी सिंचित मैदानी क्षेत्र, वो शुष्क था, ड्राई एरिया था, ये वो एरिया है जो सिंचित है। सिंचित क्षेत्र में अगर हम लोग चलेंगे तो सिंचित क्षेत्र में हम जानते हैं राजस्थान के अंदर दो नाम सबसे अग्रणी है, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़। गंगानगर और हनुमानगढ़ क्योंकि सिंचित हैं इसलिए वहां पे फसल भी पूरे राजस्थान से डिफरेंट प्रकार की अलग टाइप की होती हैं। तो अगर खरीफ की फसलों में देखें तो वहां पे कपास और ग्वार की फसल बहुत ज़्यादा होती है, उनकी मुख्य फसल है। और इसके अलावा रबी की फसल में हमने देखा था कि पूरे राजस्थान में ही गेहूं सरसों चना इसका बोलबाला रहता है, तो गेहूं सरसों चना की फसल वहां भी होती है। उसके बाद अगला है अति शुष्क आंशिक सिंचित। अति शुष्क है और बहुत मामूली कुछ एरिया ही उसका सिंचित है। वो पश्चिमी मैदानी क्षेत्र में तीन चीजें, बीकानेर, जैसलमेर और चूरू। बीकानेर, जैसलमेर, चूरू के अंदर नॉर्मल फसल बाजरा मोठ गवार की होगी खरीफ में, और रबी के अंदर वहां पे गेहूं सरसों और चना। आप देखें बाजरा मोठ और गवार भारत में राजस्थान में कॉमन सा है, और गेहूं सरसों चना भी कॉमन सा है। उसके बाद हम चलते हैं अंतःस्थलीय जलोत्सरण, अंतःस्थलीय जलोत्सरण के अंतर्वर्ती मैदानी क्षेत्र। इसके अंदर हमारे जिले चार शामिल हैं, नागौर, सीकर, झुंझुनू और चूरू। और इनके अंदर भी अगर फसल देखें तो बाजरा, गवार और दलहन की फसलें। इसका मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे और फसलें नहीं होती, और भी होती हैं, एक प्रमुख फसलें हैं। और जैसे यहाँ पे दलहन की फसलों में ऊपर मोठ का नाम आ रहा था, तो मोठ के साथ यहाँ पे मूंग की फसल भी होती है। तो मोठ और मूंग, गवार और बाजरा, मोठ और मूंग दोनों दलहन की फसलें हो गई। और फिर आता है रबी की फसलें। रबी की फसलों में सरसों और चना, ये तो पूरे राजस्थान में ही है। यहाँ गेहूं भी होता है, लेकिन क्योंकि ये वाला जो एरिया है इसके अंदर पानी नहीं है ज़्यादा, नहर वगैरह की सप्लाई नहीं है, इसकी वजह से पानी का सोर्स है कुएं हैं लोगों के, ट्यूबवेल हैं जो हर खेत में उपलब्ध नहीं है। इसलिए जिन जिन के पास ट्यूबवेल की सुविधा है वही गेहूं की खेती कर पाते हैं, अदरवाइज वो बहुत ज़्यादा नहीं होता है। उसके बाद हम आगे चलते हैं। उसके बाद में है लूनी नदी का अंतर्वर्ती मैदानी क्षेत्र। अब लूनी नदी क्षेत्र आ गया। लूनी नदी क्षेत्र आता है तो आप सब ज्योग्राफी के स्टूडेंट हैं, आपको पता है कि लूनी के आसपास का एरिया कौन सा है, तो उसके अंदर जालोर, पाली, सिरोही और जोधपुर ये एरिया आ गए। इनके अंदर खरीफ की फसल के रूप में बाजरा, गवार और तिल की फसल बिल्कुल वेस्टर्न राजस्थान के जैसे, और बाकी मौसम के अंदर रबी में गेहूं और सरसों की फसल। उसके बाद हम चलेंगे आगे, लूनी नदी का अंतर्वर्ती मैदानी क्षेत्र, जिसके अंदर एक और एरिया है जिसके अंदर जयपुर, अजमेर, दौसा और टोंक शामिल हैं। यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो बाजरा, गवार और ज्वार ये फसलें होती हैं, और रबी के अंदर चलें तो गेहूं, सरसों और चना की फसल, गेहूं, सरसों, चना तो कॉमन सा ही हो गया। उसके बाद है बाढ़ संभाव्य पूर्वी मैदानी क्षेत्र, पूर्वी मैदानी क्षेत्र का वो हिस्सा जिसमें बाढ़ आने की संभावना है, जहां पे पानी नॉर्मली ज्यादा होता है। अलवर, धौलपुर, भरतपुर, करौली और सवाई माधोपुर। यहाँ पे अगर हम लोग देखें तो मुख्य फसलें खरीफ के समय यहाँ पे बाजरा, ग्वार और मूंगफली होता है, जबकि इसी में रबी के समय गेहूं, जौ, सरसों और चना, गेहूं, सरसों, चना कॉमन सा, यहाँ पे जौ की फसल और एक्स्ट्रा होती है। इसके बाद अर्ध आर्द्र मैदानी क्षेत्र, इसमें अगर हम लोग देखें तो भीलवाड़ा, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, उदयपुर और सिरोही ये एरिया शामिल है। इसके अंदर फसल औरों से डिफरेंट है। यहाँ पे दलहन की फसल तो राजस्थान में सब जगह मोट हो रहा है ना, तो दलहन की फसल तो होती है, लेकिन इसके अलावा यहाँ पे मक्का की फसल भी होती है और ज्वार की फसल भी होती है, जो अभी तक बाकी एरिया में देखने को नहीं मिली थी। और इसके साथ गेहूं और चना होता है। तो इसके बारे में आप याद कर सकते हैं कि यहाँ पे सरसों की फसल नहीं है, जो पूरे राजस्थान में लगभग कॉमन सी है, तो सरसों में यहाँ पे बहुत ज़्यादा उत्पादन नहीं है। उसके बाद चलते हैं हम लोग आर्द्र दक्षिणी मैदानी क्षेत्र। जैसे ही दक्षिणी राजस्थान की बात आएगी तो एरिया आपको अपने आप याद आ जाएगा कि दक्षिणी राजस्थान के अंदर डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और उदयपुर, यही बेल्ट आता है। इस बेल्ट के अंदर फसलें बिल्कुल डिफरेंट है। मक्का की फसल होती है, चावल की फसल होती है जो पूरे राजस्थान में कहीं और आपको बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेगी, ज्वार की फसल होती है और उड़द की फसल भी होती है। इसके साथ साथ जो रबी का सीजन है उसके अंदर गेहूं और चना, दो चीज़ें वहाँ पे देखने को मिलेंगी। उसके बाद हम लोग चलेंगे आगे। उसके बाद में है आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदानी क्षेत्र। ये दक्षिणी था, ये दक्षिणी पूर्वी मैदानी क्षेत्र है। इसके अंदर कोटा, झालावाड़, बूंदी, बारा और सवाई माधोपुर एरिया को शामिल किया जाता है। यहाँ पे ज्वार और सोयाबीन की फसल खरीफ में और रबी के अंदर गेहूं और सरसों की फसल पाई जाती है। तो ये राजस्थान के प्रमुख दस कृषि जलवायु क्षेत्र और उनके उत्पादन है। अगर हम इसको ओवरऑल कंक्लूड करें तो हम लोग कह सकते हैं कि लगभग पूरे राजस्थान के अंदर खरीफ के समय बाजरा, मोठ और इसके अलावा ग्वार, दलहन, ये चीज़ें पूरे राजस्थान में लगभग देखने को मिलती हैं। और रबी के सीजन की बात करें तो रबी के अंदर रबी के अंदर गेहूं, गेहूं के अलावा सरसों और चना, ये पूरे राजस्थान में नॉर्मली देखने को मिलता है। अब हम लोग देखते हैं कि कृषि विभाग ने कौन-कौन सी मुख्य योजनाएं राजस्थान में कृषि के संबंध में चला रखी हैं। तो मेजर मेजर योजनाएं कौन सी हैं उनकी बात हम लोग करेंगे। योजनाएं देखिए राजस्थान में खेती के संबंध में दो प्रकार की चल रही हैं। कुछ योजनाएं हैं जो केंद्र सरकार की प्रस्तावित योजनाएं हैं, कुछ राज्य की अपनी योजनाएं। हम दोनों योजनाओं को यहाँ पे कवर करेंगे और योजनाओं के बारे में हम उतनी ही बात पढ़ेंगे जितनी एग्जाम के एंगल से इंपॉर्टेंट है, भले ही वो आरएस मेंस का एग्जाम ही क्यों ना हो। इससे ज़्यादा डिटेल आपको योजनाओं के लिए चाहिए नहीं होती, तो बहुत काट छाट करके इनको छोटा करके आपके लिए सिर्फ काम की बात रखने की कोशिश की गई। आइए देखते हैं। सबसे पहली योजना है जिसका नाम है मुख्यमंत्री बीज स्वावलंबन योजना। नाम से ही पता है इस योजना के बारे में हम ऑलरेडी भी पढ़ चुके हैं। ये योजना ये कहती है कि किसानों को जब खेती करनी होती है तो किसान बीज बाजार से खरीदता है। बीज बाजार से खरीदने पे किसान को एक्स्ट्रा लागत आती है, क्योंकि जो बाजार के अंदर बीज मिलते हैं वो बहुत कॉस्टली होते हैं। तो क्यों ना किसान को बीजों के मामले में स्वावलंबी आत्मनिर्भर बना दिया जाए और किसानों को खुद ही अच्छी किस्म के बीज, उन्नत किस्म के बीज उपजाने के लिए प्रेरित किया जाए, तो वो उस संबंध में ये योजना है। इसका उद्देश्य क्या है? किसानों द्वारा स्वयं के खेतों में अच्छी किस्म के बीज के निर्माण को बढ़ावा देना, बाहर से नहीं खरीदने, अपनी जो फसल होती है उसी में उन्नत किस्म के बीजों को विकसित कर लेना, ये इस योजना का उद्देश्य है। ये योजना जब पहली बार शुरू हुई थी तो तीन कृषि जलवायु क्षेत्रों में ही शुरू हुई थी। कहाँ कहाँ पे? कोटा, उदयपुर और भीलवाड़ा, बस यहीं पे शुरू हुई। लेकिन 2018-19 के अंदर इस योजना में बड़ा मेजर चेंज किया गया और वर्तमान में जितने भी राजस्थान के अंदर कृषि जलवायु खंड है, मतलब 10 खंड है, 10 के 10 खंडों के अंदर इस योजना को वर्तमान में चलाया जा रहा है। अब इस योजना के अंदर और क्या-क्या काम करते हैं हम लोग? इस योजना के अंदर एक महिला प्रशिक्षण का कार्यक्रम भी चलता है। महिला प्रशिक्षण का मतलब है जो महिला किसान है, महिला कृषक हैं, उनके प्रशिक्षण के लिए पंचायत स्तर के ऊपर एक प्रोग्राम चलाया जाता है जिसके अंदर एक दिवसीय प्रशिक्षण होता है, वन डे, वन डे का कार्यक्रम होता है और उनको बताया जाता है महिलाओं को कि उन्नत कृषि तकनीक क्या है, मतलब और एडवांस लेवल पे खेती कैसे की जा सकती है, टेक्नोलॉजी का कैसे यूज करें। इसका ऑब्जेक्टिव है कि महिलाओं को हम लोग सिखाएंगे, सिखाने के बाद वो जाके बाकी जो उनके साथी किसान हैं उनको अवेयर करेंगी, तो कुछ को सिखाओ, कुछ औरों को सिखाएंगे, इस तरह से सभी लोग कृषि की उन्नत तकनीक सीख जाएंगे। तीस महिला कृषकों के लिए प्रशिक्षण जब होगा तो उस प्रशिक्षण के लिए सरकार सहायता राशि देती है तीन हजार रुपए। इसको ऐसे नहीं पढ़ना कि तीस महिला किसान सेलेक्ट करेंगे और सबको हजार हजार, सबको तीन तीन हजार रुपए देंगे, नहीं। जब महिला किसानों का प्रशिक्षण आयोजित किया जाता है तो एक दिन के प्रशिक्षण के लिए तीस महिलाओं को बुलाया जाएगा। उन तीस महिला किसानों के लिए जो खर्चा होगा वो टोटल खर्चा तीन हजार रुपये है। तो तीन हजार रुपये प्रति महिला किसान नहीं है, तीन हजार रुपये प्रति प्रशिक्षण है। ये याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। उसके बाद इसके साथ साथ कृषि शिक्षा में जो छात्राएं पढ़ रही हैं, ऐसी स्टूडेंट्स, ऐसी गर्ल्स स्टूडेंट्स, फीमेल स्टूडेंट जो एग्रीकल्चर की एजुकेशन ले रही हैं, उनको प्रोत्साहन देने के लिए भी यहाँ पे एक योजना सरकार चलाती है। उद्देश्य क्या है कि ज़्यादा से ज़्यादा लड़कियां खेती की, एग्रीकल्चर की औपचारिक शिक्षा, फॉर्मल एजुकेशन को प्राप्त करें। कैसे हम उसमें उनको बढ़ावा देंगे? सिंपल है, गवर्नमेंट उनको फाइनेंशियल सपोर्ट प्रोवाइड करती है। वो फाइनेंशियल सपोर्ट स्कूल लेवल पे अलग और कॉलेज लेवल पे अलग और रिसर्च लेवल पे अलग, इस तरह से टुकड़ों में बटा हुआ है। तो राज्य सरकार इसके लिए पैसे देती है। अगर उच्च माध्यमिक स्तर पे, मतलब स्कूल लेवल पे अगर पढ़ाई हो रही है बारहवीं तक, तो वहाँ पे पाँच हज़ार रुपये प्रति छात्रा उनको पैसे मिलते हैं। अगर मान लीजिए कि ग्रेजुएशन अगर इसमें कोई करता है तो ग्रेजुएशन करने वाली छात्रा को बारह हज़ार रुपये दिए जाते हैं। और अगर कोई छात्रा पोस्ट ग्रेजुएशन या पीएचडी करती है तो पंद्रह हज़ार रुपये प्रति छात्रा यहाँ पे प्रोत्साहन राशि दी जाती है।
उसके बाद अगला हम लोग देखते हैं कृषि प्रदर्शन। ये कृषि प्रदर्शन क्या है? कृषि प्रदर्शन एक योजना है जिसके अंदर गवर्नमेंट ये कहती है कि कोई भी चीज़ जब कोई व्यक्ति आंखों के सामने देखता है, होता हुआ देखता है, तो उसको ज़्यादा, उसको समझ ज़्यादा आता है, समझने के साथ साथ विश्वास ज़्यादा पैदा होता है और अपनाने में सरलता होती है। इसका मतलब ये, जैसे मान लो कि थ्योरेटिकली आपको बताया जाए कि देखो हवाई जहाज ऐसा बनता है, हवाई जहाज के अंदर ऐसे पुर्जे लगते हैं, ऐसे हवाई बातें की जाए और बोला जाए कि हम भी हवाई जहाज बना सकते हैं, तो लोग सोचेंगे हवाई जहाज तो नहीं, आप हवाई बातें तो बना रहे हो। लेकिन अगर मान लो कि मैं हवाई जहाज के पार्ट कहीं से ले आऊँ, लोगों को इकट्ठा करके उनके सामने ही वो पार्ट जोड़ तोड़ के हवाई जहाज उनके सामने बना के दिखा दूं, तो उनमें विश्वास जागेगा कि जब ये कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। यही कृषि प्रदर्शन है। कृषि प्रदर्शन के ऊपर हम लोग ये मानते हैं कि लोग देख के विश्वास करते हैं, तो जो चीज़ थ्योरेटिकली हम समझाते हैं उसकी बजाय लोकल किसी किसान के खेत में ही उसी एरिया में कुछ काम प्रैक्टिकली करके दिखाया जाए और किसान वहां पे होता हुआ देखें तो लोगों का विश्वास जागता है। ये कृषि प्रदर्शन योजना है। इसका सिद्धांत क्या है? देखकर विश्वास करना। हम बोलते हैं ना हाथ कंगन को आरसी क्या, तो जो सामने है वो दिखाई दे जाएगा। इसके अंदर हम लोग कृषि तकनीक को प्रसारित करने के लिए किसानों के लिए फसल का प्रदर्शन आयोजित करते हैं, लेकिन कहाँ पे होता है? स्थानीय खेतों पे। तो जो लोकल फॉर्म्स हैं वहीं पे इसको आयोजित करते हैं। अब उसके बाद राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन, जिसको हम लोग अंग्रेजी में बोलते हैं national food security mission, short में बोल देते हैं हम लोग एन एफ एस एम। जहां जहां पे एन एफ एस एम योजना का लाभ नहीं मिल रहा उन जिलों के अंदर हम लोग जो की फसल का प्रदर्शन आयोजित कर रहे हैं। तो ये हो गई हमारी प्रदर्शन योजना। तो अब हम लोग देखते हैं अगली योजना। अगली योजना है जिसका नाम है बीज मिनी किट। देखिए बीज तो हम सारे जानते ही हैं, मिनी किट का मतलब है छोटी छोटी किट। किट का मतलब होता है कोई भी चीज़ इकट्ठी करके एक साथ दे दी जाए तो वो किट हो गई। जैसे मान लो कि आप पढ़ने के लिए जाते हो तो पढ़ने की सारी सामग्री एक साथ इकट्ठी करके दे दी जाए तो हम बोलेंगे कि ये स्टडी किट है। और मिनी किट मतलब छोटा साइज। तो ये बीज मिनी किट क्या है? अलग अलग फसलों की नई किस्में, इंपॉर्टेंट है, नई किस्मों को बढ़ावा देने के लिए हम लोग टोकन राशि के रूप में बीज किट उपलब्ध कराते हैं। और कितनी जमीन के लिए इंपॉर्टेंट है? 0.1 हेक्टेयर। तो 0.1 हेक्टेयर क्षेत्र बहुत छोटा होता है, उस क्षेत्र के लिए हम लोग बीज उपलब्ध कराते हैं, सहायता राशि देते हैं, तो बीज मिनी किट योजना हो गई। इसके साथ साथ सेम लाइन पे ऐसी एक योजना चलती है जिसका नाम है सूक्ष्म पोषक तत्व मिनी किट। सूक्ष्म पोषक तत्व का मतलब हो गया माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। तो माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को लोग यूज करें, अगर उसको यूज करेंगे तो उन पोषक तत्वों से जो हमारी सॉइल है, हमारी जो मृदा है, उसका स्वास्थ्य पहले की तुलना में बेहतर होगा। अगर मृदा का स्वास्थ्य बेहतर होगा तो फसल अच्छी होगी। तो इस मृदा के स्वास्थ्य को सुधारने के लिए सरकार बोलती है कि बीज इनको माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के मिनी किट दिए जाएंगे। किस प्रकार मिलेंगे उसके लिए आपके पास में सोइल हेल्थ कार्ड होना चाहिए। सोइल हेल्थ कार्ड अपने आप में एक योजना है जिसके अंदर सरकार जिस तरह से आप लोग कभी बच्चे का वैक्सीनेशन कराते हैं तो आपने देखा होगा कि बच्चों को पैदा होते ही ये कार्ड बना के दे दिया जाता है। बच्चों का बार बार स्वास्थ्य परीक्षण होता है, जो प्रेग्नेंट महिलाएं होती हैं उनको भी दिया जाता है, उनका स्वास्थ्य परीक्षण होता है, उसमें रिपोर्ट लिखी जाती है कि अब आपका स्वास्थ्य कैसा है, उसके हिसाब से इलाज, वैक्सीनेशन सब चीज़ें की जाती है। ये वैसा ही है, ज़मीन के लिए एक स्वास्थ्य कार्ड बना दिया जाता है जिसको मृदा स्वास्थ्य कार्ड बोलते हैं।
मृदा की हेल्थ, सॉइल की हेल्थ को चेक किया जाता है और जब जब लगता है कि सॉइल की हेल्थ डिग्रेड हो रही है, भूमि की उपजाऊ क्षमता प्रभावित हो रही है, तो इमीडिएटली उसके अंदर करेक्शन करने के लिए, सुधार करने के लिए फिर माइक्रो न्यूट्रिएंट्स या सूक्ष्म पोषक तत्व दिए जाते हैं। तो यहाँ पे सरकार सूक्ष्म पोषक तत्वों की मिनी किट डिस्ट्रीब्यूट करती है और खास बात क्या है कि इसके अंदर गवर्नमेंट के द्वारा 90 परसेंट अनुदान दिया जाता है। तो अगर मान लो कि सौ रुपये की किट है तो नाइन्टी रुपीज़ का उसके अंदर अनुदान दे दिया जाता है। तो देखिए हमने काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जानकारी आज के सेशन में हासिल की। आज के सेशन को हम लोग यहीं रोकेंगे और उसके बाद इसी चैप्टर का, ये जो चैप्टर नंबर टू है, कृषि और संबद्ध क्षेत्र, अभी पूरा नहीं हुआ है, इसका बचा हुआ हिस्सा हम लोग पढ़ेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ में शेयर कीजिए और लगातार अपनी पढ़ाई को चालू रखिए, यूं ही पढ़ते रहिए, रिवाइज करते रहिए। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.